हेलो बच्चों, आपका हमारे YouTube channel ideal Dev class में स्वागत है। आइए आज हम एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका कक्षा-7वीं संस्कृत का पंचमा पाठ देखते हैं। पंचमा पाठ आपको जो ये पुस्तक राज्य शिक्षा केंद्र द्वारा प्राप्त हुई है बच्चों, आपकी परीक्षा में इसी प्रश्न मतलब इसी एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका से ही प्रश्न पूछे जाएंगे। पंचमा पाठः रक्षाबंधनम, मतलब पाठ का क्या नाम है? रक्षाबंधन। तो प्रश्न देखते हैं। पहला, एक पदेन उत्तरम लिखत, एक पद में उत्तर लिखना है। प्रश्न पहला है, भ्रातुः मस्तके तिलकम का करोति? उत्तर है भगिनी भ्रातु मस्तके तिलकम कृत्वा रक्षासूत्रम बध बध्नाति, मतलब बहनें रक्षाबंधन के समय भाइयों के मस्तक पर तिलक करके रक्षा सूत्र बांधती हैं। यहाँ आपका पहला प्रश्न कंप्लीट होता है। देखिए प्रश्न क्रमांक दूसरा, देश रक्षाम के कुर्वन्ति, हमारे देश की रक्षा कौन करते हैं? उत्तर है देश रक्षाम सैनिके कुर्वन्ति, हमारे देश की रक्षा सैनिक लोग करते हैं। प्रश्न क्रमांक तीसरे की तरफ बढ़ते हैं। सर्वबाह्या सर्वबाह प्रसाय के नृत्यति, मतलब पंख फैला के कौन नाचता है? उत्तर आएगा मयूरः, मोर पंख फैला के नाचती है। प्रश्न क्रमांक चौथा, इंद्रस्य पत्न्यः पत्न्यः नाम किम, मतलब इंद्र की पत्नी का नाम शची था। ठीक है, यहाँ आपका प्रश्न क्रमांक चौथा कंप्लीट होता है। प्रश्न क्रमांक पाँच की तरफ बढ़ते हैं। एक वाक्यन उत्तरम लिखत, एक वाक्य में उत्तर लिखना है। पांचवा प्रश्न देख देखिए, कक्षायां छात्रा परस परस्परं किं कुर्वन्ति? उत्तर आएगा कक्षायां छात्रा परस परस्परं वार्तालाप कुर्वन्ति। वार्तालाप मतलब बातचीत करना। छठवां प्रश्न देखते हैं, लोक गायकः किं कुर्वन्ति? उत्तर, लोक गायकः किं कुर्वन्ति, लोक गायक क्या करते हैं? उत्तर है लोक गायकः वर्षा गीतानि नृत्यम यपि, मतलब लोक गायक लोग वर्षा किस वर्षा के गीत गाते हैं और नाचते भी हैं। यहाँ आपका छठवां प्रश्न कंप्लीट होता है। प्रश्न क्रमांक सात की तरफ बढ़ते हैं। उत्सवः किम प्रकटीकुर्वन्ति? उत्तर है इसका जनाः उत्सव प्रिय भवन्ति, मनुष्य उत्सव प्रिय होते हैं। आपका यहाँ सातवां प्रश्न कंप्लीट हुआ। बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक आठ की तरफ।
कस्य वर्ध्य वर्ध्यधम उत्सवः सहायकः? उत्तर है सामाजिकतया विकासे उत्सवः सहायकः, मतलब समाज के विकास में उत्सव सहायक होते हैं। यहाँ आपका प्रश्न क्रमांक आठ कंप्लीट हुआ। प्रश्न क्रमांक नौ की तरफ बढ़ते हैं। दीर्घ उत्तरम लिखत। प्रश्न क्रमांक नौ, भारते के के प्रमुखः उत्सवः भवन्ति? उत्तर है भारते प्रमुख मतलब हमारे देश के, भारत देश के प्रमुख त्योहारों मतलब प्रमुख त्योहार कौन कौन से हैं? विजयदशमी जो नवरात्रि के बाद नौ दिन बाद दशमी आती है, विजयदशमी। दूसरा दिवाली, दीपावली, नवरोज, ईद, होलिका उत्सव, बैसाखी, ओणम, मकर संक्रांति च। ये हमारे देश के बहुत प्रसिद्ध त्यौहार है। यहाँ आपका प्रश्न क्रमांक नौ कंप्लीट हुआ। प्रश्न क्रमांक दस की तरफ बढ़ते हैं। इतिहासस्य इतिहासस्य मध्ययुगे का काम रक्षासूत्रं प्रेषितवती? उत्तर है इतिहास कालस्य मध्ययुगे सामग्री कर्मवती हुमायूं नामस्य मुगल शासक बहु स्नेह रक्षासूत्र प्रेषितवती। मतलब सुना जाता है कि इतिहास मतलब इतिहास के मध्य युग में महारानी कर्मवती ने हुमायूं नामक मुगल शासक था, जो हुमायूं बाबर का बेटा था और अकबर के पिता थे, उनको वो मतलब मुगल शासक के लिए बड़े प्रेम से रानी कर्मवती ने राखी भेजी थी। ठीक है, यहाँ आपका पाठ पाँच, पंचमा पाठ कंप्लीट होता है। बढ़ते हैं षष्ठा पाठ की ओर देखते हैं षष्ठा पाठ का नाम क्या है। षष्ठः पाठ, षष्ठः पाठः प्रयत्नो विधेय, मतलब हमें प्रयत्न करते रहना चाहिए। पहला प्रश्न है बच्चों इसका, एक पदेन उत्तरम लिखत, एक पद में उत्तर लिखना है। पहला, कठिन कार्याणि अपि सरल सरलानि कथम भवति? प्रयत्न कठिन कार्याणि अपि सरलतानि कथम भवति? उत्तर है प्रयत्न प्रयत्न कृते, मतलब कठिन कार्य भी प्रयत्न करने से सरल हो जाते हैं। पहला प्रश्न कंप्लीट होता है। बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। लक्ष्य प्राप्ते किम आवश्यकम? तो इसका उत्तर आएगा धैर्यम, हमें लक्ष्य की प्राप्ति तक धैर्य रखना चाहिए। तीसरा प्रश्न है, छात्रा अधिकान छात्राः अधिकान अणन कथम प्राप्नोति। तो अधिक अंक छात्र कैसे प्राप्त करते हैं? तो उत्तर आएगा प्रयत्न करने से, मतलब मेहनत करने से ही अधिक अंक प्राप्त होते हैं। चौथा उत्तर है नदा मोहनः नधाम मोहनः कथम तरती, मतलब तरती मतलब तैरना। तो उत्तर आएगा अति कठिन कठिनम। प्रयत्न से ही छात्र सॉरी नदी में मोहन कैसे तैरता है? तैरता तो बहुत कठिन है, अति कठिन, तैरना तो बहुत कठिन है। ठीक है, आपका यहाँ प्रश्न क्रमांक चौथा कंप्लीट होता है। प्रश्न क्रमांक पाँच की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। एक वाक्य उत्तरम लिखत, एक वाक्य में उत्तर देखना है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आ, आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। हम आपके लिए और आगे इसी तरह वीडियो लेके आएंगे। देखते हैं बच्चों प्रश्न क्रमांक पांचवा, अस्माकं भारत देशः कथम परतंत्रतात् मुक्तः। उत्तर आएगा इसका अस्माकं मतलब हमारा भारत देश प्रयत्न करने से ही पराधीनता के बंधन से मुक्त हुआ है। उत्तर देखिए, अस्माकं भारत देशः प्रयत्ने एवं परतंत्रासात् मुक्तः। यहाँ आपका प्रश्न क्रमांक पांचवा कंप्लीट होता है। प्रश्न क्रमांक छठवें की तरफ बढ़ते हैं। अस्माभिः पुनः पुनः का विधेय, अस्माभिः पुनः पुनः का विधेय, तो हमें बार बार प्रयत्न करना चाहिए। उत्तर है अस्माभिः पुनः पुनः मतलब बार बार, प्रयत्न विधेय मतलब हमें बार बार प्रयत्न करते रहना चाहिए। ठीक है, आपका यहाँ प्रश्न क्रमांक छठवां कंप्लीट होता है। प्रश्न क्रमांक सात की तरफ बढ़ते हैं। कठोरः सॉरी कठोरः मृदुय मृदुवम कथम प्रयाति। उत्तर है इसका कठोरः प्रयत्ना प्रयत्नात् मृदुयम प्रयाति, मतलब कठोर परिश्रम करने से ही मनुष्य कोमलता को प्राप्त हो जाता है। ठीक है, आपका यहाँ प्रश्न क्रमांक सात कंप्लीट होता है। बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक आठ की तरफ। जनाः प्रयत्ने कुत्र आरोहणं कुर्वन्ति। इसका उत्तर देखते हैं। प्रयत्ने एवं जनाः प्रयत्ने एवं जनाः उत्तीर्ण पर्वतेषु अपि आरोहण कुर्वन्ति। प्रयत्न से ही लोग ऊंचे पर्वत, प्रयत्न करने से लोग ऊंचे पर्वत में भी चढ़ाई कर सकते हैं। इस मतलब प्रश्न क्रमांक आठ का उत्तर का अनुवाद ये होगा। ठीक है, प्रश्न क्रमांक नौ की तरफ बढ़ते हैं। दीर्घ उत्तरम लिखत।
देखते हैं प्रश्न क्रमांक नौ क्या कह रहा है। गृहे कानि कानि कठिन कार्याणि भवन भवन्ति अनुभवं कृत्वा नामानि लिखत। मतलब हमारे गृह कार्य में कठिन मतलब काम, गृह कार्य में जो कठिनाइयाँ आती हैं उनके अनुभव लिखना है। उत्तर है गृहे संपूर्णम संपूर्ण कार्याणि कठिन परिश्र परिश्रमेण भवन्ति। दूसरा प्रयत्न प्रयत्नेन एवं छात्रः परीक्षायाम् अधिकाम अंक प्राप्नोति। मतलब परीक्षा के समय अधिक परिश्रम करने से, मतलब परिश्रम मेहनत करने से हमें अच्छे अंक प्राप्त हो सकते हैं। तीसरा है प्रयत्न कृते कठिन कार्याणि अपि सरलतानि भवन्ति। मतलब प्रयत्न करने से कठिन काम भी सरल हो जाते हैं। ठीक है, यहाँ आपका प्रश्न क्रमांक नौ कंप्लीट होता है। देखिए प्रश्न क्रमांक दस। अधोलिखित शब्दानां शब्दकोशे अन्वेषणं कृत्वा कृत्वा पर्याय पर्यायपदानि लिखत। इसका उदाहरण देखिए। प्रयत्नः कठोरः अयोग्यः जनः नदी। तो उत्तर आएगा प्रयत्नः प्रयास, कठोर कठोरः ठोस, अयोग्यः गुणहीन, जनः लोकः, नदी सरितः। ठीक है बच्चों, आपका यहाँ षष्ठा पार्ट कंप्लीट होता है। हम आगे का पार्ट आपके आगे आने वाले वीडियो में लेके आएंगे। जब तक आप अच्छे मन लगाकर पढ़ाई कीजिए। धन्यवाद।